हुआवे ने लॉंच कर दिया अपना लेटिस्ट बजट स्मार्टफोन और नाइन लाइट इसकी खासियत वेल इसमें हैं चार-चार कैमराज तो क्या है इसके स्पेसिफिकेशन्स क्या है इसकी प्राइसिंग और क्या ये है दे न्यू बजट चैंप विल हाई मेरे नाम है शारिब और आप देख रहे हैं कम्माल की गैजट और आज किस वीडियो में मैं बात करूँगा और नाइन लाइट के बारे में और साथी साथी से कंपेर करूँगा हुआवे के ही रिसीजी लाउंच फोन 7X के साथ में तो आप इस वीडियो को इंट देखते रहे हैं और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूँँ कि अगर आप पहली बर हमारे चैनल को विजिट कर रहे हैं तो कंसरे करिये से सब्सक्राइब करने का क्योंकि मैं लि वेरियंट में एक है 3GB RAM with 32GB internal memory और दूसरी जो है वो है 4GB RAM with 64GB internal memory 3GB and 32GB वाला वेरियंट जो है उसकी कीमत है 11,000 रुपए और 4GB and 64GB वाली वेरियंट की कीमत है 15,000 रुपए अब जान लेते हैं इसकी क्या कैस में आपको इस स्पेसिफिक्शन देखने को मिलता है तो डिस्प सेटप और फ्रंट कैमरा वहां पर भी आपको सेम सेटप देखने को मिलता है मतलब 13MP प्लस 2MP का कैमरा प्रॉसर की बात को यहां पर आपको मिलते है 2.36 GHz की OctaCore Kirin 659 अगर Kirin प्रॉसर के बारे में आपको नहीं पता तो यह है Huawei का ही अपना homemade प्रॉसर जीप्यू यहां पर मिलती है वो है इसके चार-चार कैमरा दो रियर में और दो फ्रंट साइड में सो क्वाड कैमरा आपको मिल रहा है 11,000 के प्राइस पॉइंट में विच इस रेली अन्बिलेवेबल जिसका मतलब हुआ कि आप अपने रियर कैमरा से भी ले सकते हैं पोट्रेट मोड और अपन सामने और पीछे दोनों की तरफ दिया गया है वो बिसिकली डिप सेंसिंग के लिए ही दिया गया है ताकि आप अपने बैग्राउंड में जो भी ऑब्जेक्स हैं उसको आप बलर कर सकें और जिसकी वजह से ये फो है वो दे पाता है आपको पोट्रेट सेल्फी और पोट् पोन में अभी तक से हमें देखने को मिला है साथिसाथ इसमें आपको मिटलियन ग्लास का फ्रेम देखने को मिलता जो बनाता है इस फोन के ओवर और लुक्स को काफी शांदार तो लुक्स इसकी ग्रेट है ग्रेट बिल्ट इन डिजाइन है इसकी वेल ऑप्टिमाइस फीचर है इस मोबाइल का तो यह थे इसके प्रोज अब बात कर लें इसके कॉंस के बारे में क्योंकि कोई भी फोन जो है वो परफेक्ट नहीं होता है कभी एक डिजाइन देने के वज़ए से कुछ ऐसे पुराने फीचर से जिसको अटा लिया जाता है या पिर कभी को नए नहीं करते हैं तो यहाँ है पर आपको मिलती है कि इसमें को है बट इस price point पे IPS panel भी हमें बहुत जादर devices में देखने को नहीं मिलता तो ये more of a kind आप कह सकते हैं एक nitpicking है कि ये चीज़ें इसमें कम है इसके लावे इसमें जादर cons ऐसे देखने को नहीं मिलता है और जो cons मैंने आभी आपको बताया भी है वो आप कह सकते हैं कि मैंने nitpixy किये हैं क्योंकि इस price point पे ये सारे जो cons मैंने बताया है वो वैसे भी आपको किसे दूसरे device में देखने को नहीं मिलता है तो मेरी नजर में honor 9 light जो है वो इस price point पे है the new budget champ विल अब बात कर लेते हैं honor 7x के बारे में जिसके बारे मैंने बताया था कि मैं ऐसे compare करूंगा जिसे अब भी रिसेंटली ही honor ने launch किया है कुछ दिन पहले तो back to back almost same price point पे दो phone को launch करना विल मुझे नहीं पाता कि honor क्या कर रहा है so honor 9 light की ही तरह honor 7x भी आता है दो वेरियंट में यहां पर सिर्फ एक जो main difference है वो ही है कि दोनों वेरियंट यहां पर 7x में आपको मिलती है 4GB की RAM internal memory आपको एक में मिलती है 32GB की और एक में मिलती है 64GB की तो 32GB वाले internal memory की जो कीमत है वो है 13,000 रुपए और 64GB वाले internal memory वाले वेरियंट की जो कीमत है वो है 15,000 रुपए so यहां पर आपको मिलती है 5.9 inch की full HD plus IPS LCD screen with 18.9 aspect ratio RAM और internal memory मैंने अभी आपको बताया rear camera यहां पर आपको मिलता है 16MP plus 2MP का setup यहां पर आपको देखने को मिलता है front camera में यहां पर आपको मिलता है 8MP so यहां पर quad cameras का setup नहीं है front camera में आपको single camera ही देखने को मिलता है लेकिन rear side में यहां पर भी आपको dual camera का setup देखने को मिलता है प्रोसेसर यहां पर भी आपको सेम है 2.36 GHz के Octa-Core Kirin 659 GPU यहां पर भी वही है Mali T830 MP2 पैर्टरी केपैसिटी यहां पर थोड़ी सी बढ़ी है जो कि है 3340 मिली एम पाउर की और यह आता है Android Noga out of the box विच इस बिट सर्प्राइजिंग क्योंकि जब यह Android और यह और यहां पर लिट सकते हैं तो इस फोन में भी इन्हे देना चाहिए था अब बात कर लेतें इस फोन के प्रोस के बारे में क्याएक है चीजसी यहां पर आपको अच्छी देखने को मिलती है इस प्राइस पॉयंट पे तो यहाँ पर जो camera है जो rear camera especially है वो इस price point पर सबसे अच्छा camera आपको देखने को यहाँ पर मिलता है बतलब इसका जो camera है वो Honor 9 Lite के camera से जादा better है यहाँ पर यहाँ पर भी आपको 18-9 aspect ratio वाले screen देखने को मिलती है जो Honor 9 Lite में भी देखने को मिलती है साथे साथ glass and metal का build यहाँ पर भी है जो इसकी वहाँ पर भी आपको देखने को मिलता है पैटरी लाइफ यहाँ पर काफी अच्छी है इस phone की overall performance जो है वो करीं 659 की वजह से काफी अच्छा है जैसा कि हमें Honor 9 Lite में भी देखने को मिलता है कि वहाँ पर भी same processor और same GPU को combination है तो performance जो है वो दोनों फोन में equally good है यहां पर एक और खास बात जो देखने को मिलती है वो यह कि इसमें जो डिवल सिम का support है तो दोनों सिम जो आप इसमें लगाओगे वो दोनों सिम जो है वो 4G ready होगा मतलब दोनों सिम आप में आप एक साथ 4G जो है वो आप यूज कर सकत देखने को मिलता है कि उससे यहां पर आपको आपको से के यहां पर 9 light की तरह dual front camera नहीं दिया गया है well after all कुछ ना कोई differences रखने थे दोनों phone में ताकि लोगों के अपने choices के हिसाब से लोग phone को ले इस विए से मेरे ख्याल है honor ने ये काम किया है क्योंकि इससे पहले भी हमने देखा honor 9i एक phone उन्होंने launch किया था कुछ टाइम पहले तीन-चार महीने पहले उसमें भी उन्होंने quad cameras का support दिया था मिन कि वहां पर भी आपको rear में दो camera और front में भी दो camera देखने को मिलता है सो यहां पर honor 7x में आपको dual front camera देखने को नहीं मिलता है अब मैं बात करूं दोनों की comparison की तो in the meantime मैंने आपको कुछ comparison बता ही दिया है कि अगर आपको rear camera अगर आपकी preference है तो आपको लेना चाहिए honor 7x अगर front camera अगर आप जादा यूज़ करते हैं portrait selfies या selfies वगरा जादा लेते हैं तो उस case में आपकी चॉइस होनी चाहिए honor 9 light इस्क्रीन की quality अगर आपको बेटर चाहिए तो आपको जाना चाहिए honor 7x के साथ में क्योंकि यहाँ पर आपको मिलता है IPS LCD पैनल बड़ी स्क्रीन चाहिए तो भी आपको honor 7x के साथ में जाना चाहिए क्योंकि यहाँ पर आपको अल्मोस्ट मिलता है 6 इंच की IPS LCD full HD plus display और अगर शोटी स्क्रीन आपका preference है तो अब आप जा सकते है honor 9 light के साथ में क्योंकि वहाँ पर आपको मिलता है 5.65 इसके अलाव अगर android की लेटिस्ट फीचर्स आपको चाहिए तो आपको जाना चाहिए honor 9 light के साथ में वैल यह थे मेरे व्यूज ऑन नाइन लाइट और इसका comparison honor 7x के साथ में क्या है आपकी व्यूज आप मुझे नीचे comment section में जरूर बताईए और आज के लिए friends बस इतना ही अगर आप plan कर रहे ही इन दोनों फोन में से किसी एक को खरीदने का तिन दोनों का link जो है वो नीचे description में दिया गया है तो आप हमारे दिये गए link का इस्तमाल करें तो आज के लिए friends बस इतना ही अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो आप इसे like करिए share करिए अपने दोस्तों के साथ में follow करिए हमें facebook, twitter and instagram पे और subscribe करिए हमारे youtube चैनल को और अगर आपके हैं कोई suggestion तो आप नीचे comment section में हमें ज़रूर बताइए और हम कोशिश करेंगे उसको follow करने की तो हम मिलते हैं हमारे एगली वीडियो में until then take care